दोस्तों अलग अलग आइटम्स तो हम अपने चैनल पे ना आपको दिखाते ही रहते हैं, मगर मैंने सोचा क्यों ना आपको एक साथ बहुत सारी आइटम्स दिखाई जाएं। तो आज मैं आया हूं दोस्तों लुधियाना, और लुधियाना में मैं आया हूं एक बुफे कवर करने। जी हाँ दोस्तों, one of the reasonable buffet आपको दिखाऊंगा जो कि मात्र एक सौ साठ रुपये में अवेलेबल है और इसमें पंद्रह से सोलह आइटम्स आपको खाने को मिलती हैं। अंदर चलते हैं, पूरे अमेनिटीज देखते हैं, टेस्ट करते हैं और आपको बताता हूँ किस तरीके का टेस्ट है। चलो तो दोस्तों एंट्री करते ही ना सामने आपको एक काउंटर मिलता है जहां से आपको टोकन लेना है। अमाउंट मनी देके आपको दो टोकन्स मिलेंगे। हम फिलहाल दो लेते हैं, मैम दो टोकन्स दीजिएगा आप। तो ये कुछ इस तरीके के दोस्तों टोकन्स हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दो टोकन्स हमने लिए हैं। और चलिए देखते हैं अंदर क्या क्या आइटम्स अवेलेबल हैं और उसका टेस्ट करते हैं। तो ये है यहाँ की अमेनिटीज़। आप आराम से आके ना, काफ़ी बड़ी सिटिंग स्पेस है यहाँ पे, आप देख सकते हैं किस तरीके से टेबल्स और चेयर सारे लगे हुए हैं और देखिए किस तरीके से लोग अपना जो लंच है ना वो इंजॉय कर रहे हैं। दोस्तों हम आए लंच टाइम में और देख सकते हैं आप किस तरीके से यहाँ पे लोग इंजॉय कर रहे हैं। हम यहाँ पे काउंटर पे देंगे और अपना एक प्लेट लेते हैं। फिलहाल मैं एक प्लेट ले रहा हूँ, प्रशांत को बाद में खिलाऊंगा, है ना प्रशांत? <laughs> पहले मैं खा लूँ। तो देखिए दोस्तों ये प्लेट मैंने ले ली है और साथ में एक स्पून और नैपकिन है। तो आइए अब देखते हैं खाने में क्या क्या अवेलेबल है। आओ तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों, ये देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो चीज़ें अवेलेबल है ना, ये देखिए आपको चाइनीज़ में मिल जाएगा जो कि कॉलीफ्लावर है, और साथ ही साथ ये देखिए मंचूरियन है जो मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों के फेवरेट होते हैं मंचूरियन। ये देखो, और गर्मा गर्म दोस्तों यहाँ पे है, तो थोड़ा थोड़ा सा ले लेते हैं। ये देखिए दो पीस मंचूरियन के मैं ले लेता हूँ थोड़ा सा, है ना। इसकी ग्रेवी दोस्तों बड़ी चटपटी होती है तो ग्रेवी डालते हैं। और मेरे को ना दोस्तों कॉलीफ्लावर बड़ा पसंद है, हल्का सा मीठा और हल्का सा स्पाइसी, भाई मज़ेदार टेस्ट होता है इसका। तो ये हो गया हमारा मंचूरियन और चिली गोभी बेसिकली कॉलीफ्लावर। ये है दोस्तों यहाँ पे नूडल्स, वेज नूडल्स। भाई आप बुफे में आए हैं तो एंजॉय करने के लिए देखो दोस्तों ये चीज़ें तो खानी बनती हैं, खाना तो आप खाओगे ही, मगर उससे पहले स्टार्टर्स में ना ये चीज़ें आप लो। और मैं थोड़ी थोड़ी ले रहा हूँ दोस्तों, क्यों? क्योंकि मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे देखिए ये सबने बोर्ड लगा हुआ, देखिए यहाँ पे देखिए दी हुई है सूचना दी हुई है बेसिकली जरूरी सूचना की समझदारी दिखाइए, खाइए, खाए चाहे जितना भी, और खाना ज़्यादा छोड़ने वाले से सौ रुपये का फाइन लिया जाएगा। That means कि आपको खाना वेस्ट नहीं करना है, और ऑब्वियसली दोस्तों खाना कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमेशा उसको पूरा खाना चाहिए और लो उतना ही जितना आप खा सको। भाई आइटम्स तो बहुत सारी हैं, तो एक बार लो थोड़ी थोड़ी, फिर दोबारा ले लेना, उसमें क्या है, है ना। तो ये आ गए हमारे चावल। तो ये गर्मा गर्म खिले हुए चावल दोस्तों, देखो क्या बासमती राइस है, Zeera Rice है बेसिकली इसको बनाया हुआ, और खुशबू ना बड़ी ज़बरदस्त आ रही है। तो थोड़े से मैं यहाँ पे ना राइस भी डाल लेता हूँ, क्या बात है, दोबारा ले लेंगे दोस्तों। अब क्या है उसमें, हम बुफे में आए हैं तो भाई हमारा जितना मर्जी उतना खाएंगे। तो ये है दोस्तों Kadhi Pakora, ये देखो ये है कड़ी, क्या बात है। और देख रहे हो किस तरीके से तड़का लगा हुआ है मिर्च का, कड़ी का, वाह। तो ये मैं थोड़ी सी ना अलग से निकाल लेता हूँ इसमें। क्या बात है, थोड़ी सी ग्रेवी और लेते हैं कड़ी की। तो कड़ी खाने का ना एक अपना ही मज़ा होता है, हल्की हल्की सी खट्टी, मज़ेदार। ये है दोस्तों यहाँ पे देखिए Rajma, देख रहे हो, क्या बात है, बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी वाली Rajma है दोस्तों। ये देखो, देख रहे हो, वाह। ये मैं अभी फ़िलहाल नहीं लूँगा, मैं रिपीट में लूँगा। तो अब आगे बढ़ते हैं और ये देखिए ये है DAL Makhani. बिल्कुल अब आप दोस्तों लंच में आए हो तो DAL Makhani, और वो भी पंजाब की DAL Makhani, तो दोस्तों लुधियाना की बनती है ना खानी है। देख रहे हो क्या गाढ़ी DAL Makhani है, और बिल्कुल ऊपर से क्रीम वगैरह सब कुछ डाला हुआ है। तो हल्की सी ले लेते हैं, चावल पे डालते हैं। लो जी, ये आ गई दोस्तों हमारी DAL Makhani भी। और क्योंकि ना मेरे को थोड़ा थोड़ा सा टेस्ट लेना है बेसिकली, तो ये देखो ये है दोस्तों चाप। क्या बात है दोस्तों, देख रहे हो चाप। और मैं <laughs> हैरान हूँ, ग्रेवी देखो जरा इसकी, चेक करो ग्रेवी देख रहे हो किस तरीके की पड़ी, बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी, बिल्कुल थिक, और खुशबू भी दोस्तों बड़ी ज़बरदस्त आ रही है, गर्मा गर्म है। तो इसको भी मैं थोड़ा सा प्लेट में ले लेता हूँ। वाह, यह है दोस्तों मिक्स वेज, जो मैं अभी फ़िलहाल नहीं ले रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये है पनीर आइटम, ये है दोस्तों Kadai Paneer. और पनीर के जो पीसेस है ना वो देखो कितने ह्यूज हैं, हैं? तो ये लो थोड़े से पनीर भी ले लेते हैं, Kadai Paneer. और दोस्तों हर जो बुफे होता है ना उसमें मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद क्या आता है वेज बुफे में, बेसिकली Kadai Paneer. पनीर की आइटम दोस्तों ना रोटी नान के साथ खाने में बड़ा मज़ा आता है, तो ये थोड़ी सी ले ली है मैंने। और साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये है हमारी पीली दाल, Yellow Dal, और बिल्कुल मस्त तड़का लगा हुआ है, बिल्कुल धनिया वनिया का। ये देखो गर्मा गर्म दाल। और उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे अवेलेबल है रेड सॉस पास्ता। क्या बात है, मुझे लग रहा है ना दोस्तों मैंने चावल ले तो लिए, मगर मेरे को ये खाने का बड़ा <laughs> मन कर रहा है। ये देखो पास्ता देखो जरा, गर्मा गर्म रेड सॉस पास्ता यहाँ पे अवेलेबल है। तो थोड़ा सा मैं ये भी लूँगा। अब भाई इसके बिना तो बुफे हमारा पूरा नहीं होने वाला। ये लो, तो मैंने थोड़ा सा पास्ता भी ले लिया। और एक और अच्छी चीज़ दिखाता हूँ, ये देखो ज़रा, यहाँ पे दोस्तों लाइव काउंटर लगा हुआ है Pizza का। है Pizza आपने कभी बुफे में खाया है लंच में? नहीं खाया ना? यहाँ पे आओ दोस्तों ज़रूर मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ना लाइव काउंटर लगा हुआ है, यहाँ पे Pizza बनाया जा रहा है। देखिए किस तरीके से बेस पे ना सारी वेजिटेबल्स और ये सब चीज़ ये सब डाला हुआ है अभी, और ये सब सही अभी जाएगा ओवन के अंदर और वहां से गर्मा गर्म Pizza निकलेगा। सारी देखिए यहाँ पे प्रिपरेशन करके रखी हुई है। और भाई मैंने तो देखा फर्स्ट टाइम Pizza इस तरीके से किसी भी बुफे के अंदर। ये देखिए यहाँ पे रखा हुआ, अभी ये बस गर्म करने के लिए अभी इसको बेक किया जाएगा और गर्मा गर्म सर्व होगा। इसी के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊं एक और चीज़, ये देखो ये काउंटर लगा हुआ है सैलेड का। तो यहाँ पे अलग अलग तरीके के सैलेड रखे हुए हैं, जैसे कि क्यूकम्बर है, अनियंस हैं। तो मैं फ़िलहाल थोड़े से अनियंस ले लेता हूँ।
ये लो, ये साइड में मैंने अनियंस भी ले लिए। और यहाँ पे देखिए आपको मिक्स वेजिटेबल सैलेड भी मिलेगा जिसमें अलग अलग वेजिटेबल्स हैं, प्लस ये हल्का सा मसाला डाल के बनाया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे रखे हुए हैं दोस्तों पिकल, लेमन एंड चिलीज। भाई जिसका जैसा मन हो, जिसका जैसा खाने का मन हो वो खा सकता है। और इसी में दोस्तों एक और ख़ास बात है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे रखे हैं दोस्तों Dahi Bhalle. भाई किसी भी मेन्यू में ना Dahi Bhalle नहीं होते हैं, यहाँ पे देखिए Dahi Bhalle भी अवेलेबल है और बिल्कुल ठंडे ठंडे दही के अंदर ना हमारे सॉफ्ट सॉफ्ट Dahi Bhalle रखे हुए हैं। और साथ ही में इसमें यहाँ पे रखी हुई दोस्तों आम की चटनी। ये अभी मैंने पता किया था भाई किस चीज़ की चटनी है, मुझे लगा इमली की है, बट ये है आम की चटनी, बिल्कुल गाढ़ी थिक चटनी। तो ये हम एंड में लेंगे, अभी नहीं, अभी एक बार जरा फिनिश करते हैं अपने खाने को, उसके बाद दोबारा लेते हैं। तो दोस्तों अपना लंच शुरू करते हैं, पर उससे पहले बताऊं, आप ये सारी चीज़ें तो अपने काउंटर से ले सकते हैं, मगर साथ में आपको यहाँ पर रोटी और नान, आप हमें एक Tandoori Roti हाफ दीजिएगा ज़रा। तो आप रोटी, तंदूरी और नान वगैरह सारा कुछ आपके टेबल पे ही सर्व कर, सर्व किया जाता है। तो मैंने अभी फ़िलहाल एक रोटी ली है, क्योंकि मैंने बोला जैसे कि लंच करेंगे एंजॉय तो हर आइटम करेंगे ना, एक ही बार में सारी आइटम नहीं ले लेंगे। तभी दोस्तों असली जो मज़ा होता है ना बूफे का, वो थोड़ी थोड़ी चीज़ें खाने का ही है, क्योंकि हमें हर चीज़ का टेस्ट लेना होता है, है ना। तो अभी इसको साइड करते हैं और सबसे पहले मैं टेस्ट करूंगा दोस्तों यहाँ का कॉलीफ्लावर। चेक करते हैं एक बार। आओ ये देखो, ये बना हुआ है, ओए होए, इसको टेस्ट करते हैं, देखते हैं कैसा है। हम्म गर्मा गर्म है, ऊपर की जो लेयर है ना वो हल्की क्रस्टी है और अंदर से सॉफ्ट, मज़ेदार। ये आ गया दोस्तों हमारा मंचूरियन। मंचूरियन ट्राई करते हैं, क्योंकि ना कभी भी हम कहीं भी किसी भी पार्टी में कहीं भी जाते हैं ना, तो चाइनीज़ आइटम में हम मंचूरियन और नूडल्स तो ज़रूर देखते हैं। और मंचूरियन जो होता है ना बड़ा लाजवाब स्वाद वाला होता है, स्वाद वाला, क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है ना वो हल्का खट्टा मीठा सावरी सा वैसा होता है। हम्म सॉस जो सोया सॉस वगैरह है ना, उसकी जो एक अरोमा होता है वो बड़ा लाजवाब आ रहा है। अब ट्राई कर लेते हैं दोस्तों यहाँ की कढ़ी, क्योंकि पंजाबियों की कढ़ी जो होती है ना वो भी बड़ी लाजवाब होती है। तो ये देखो, ये हमारी कढ़ी पकौड़े के साथ। हम्म और जो ग्रेवी है ना इसकी, जो कढ़ी है बेसिकली वो काफ़ी गाढ़ी गाढ़ी सी है, गाढ़ी सी है। इसको टेस्ट करते हैं। हम्म पकौड़े बिल्कुल सॉफ्ट, खट्टी दही, क्योंकि कढ़ी जो होती है ना वो हल्की खट्टी होनी चाहिए, और काफ़ी क्रीमी सी भी लगी मेरे को। एक स्वाद जो है ना वो बड़ा लाजवाब लगा, हल्की स्पाइस लेवल में ज़्यादा है, मगर मज़ेदार है, मज़ेदार। मैं तो बोलूँगा ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। अब ट्राई कर लेते हैं दोस्तों इनकी पनीर, Kadai Paneer. ये देखो, ये भी देखने में तो भाई लाजवाब लग रही है, और पनीर जो है ना वो भी बिल्कुल सॉफ्ट है, काटने से ही पता लगेगा कि सॉफ्ट पनीर यूज़ किया हुआ है।
हम्म बहुत मस्त, बहुत मस्त। एक एक चीज़ बताता हूँ दोस्तों, अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हो ना, तो फैमिली में अगर तीन साल से छोटा कोई बेबी है तो उसके कोई पैसे नहीं लगते, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। मगर तीन से नौ साल का अगर कोई बेबी है, बच्चा है, तो उसके सिर्फ एटी रुपीज़ यानी हाफ प्राइस लगता है। और उससे बड़े तो आपको पता ही वन सिक्सटी ओनली। तो जो नौ साल तक के बच्चे हैं उनका लगता है दोस्तों तीन से नौ साल तक के बच्चों का एटी रुपीज़ और उसके ऊपर वन सिक्सटी रुपीज़। ये सारी चीज़ें मैंने टेस्ट की ना दोस्तों, एक कढ़ी मेरे को हल्की सी स्पाइसी लगी है, मसालेदार, मगर बाकी जो चीज़ें बनी है ना वो फैमिली अगर आती है तो बहुत अच्छे से इंजॉय कर सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। तो भैया एक Pizza डालना ज़रा इसमें। तो ये देखिए दोस्तों, ये आ गए हमारे Pizza की स्लाइस, एक ही लेते हैं, ज़्यादा नहीं। ये ले लिया अपना Pizza और अब आइए अपना दही भल्ला लेते हैं। आओ जी, मैंने काउंटर्स बना लिए हैं दोस्तों, जो प्लेट में <laughs> काउंटर बने हुए थे ना मैंने खाली कर दिए हैं पूरे। और खाना जो था ना दोस्तों, सच बता रहा हूँ, बहुत टेस्टी था। तो ये यहाँ पे लेते हैं दोस्तों भल्ला, है ना, और ठंडी ठंडी दही। और दही में मैं देख सकता हूँ दोस्तों ये जीरा जो है ना पीस कर डाला हुआ, आप देख भी सकते हो। और इसके ऊपर से डालते हैं दोस्तों ये आम वाली चटनी। क्या बात है दोस्तों, चटनी देख रहे हो कितनी ठीक है, वाह। ये देखो, वाह। तो ये अब मैं इस भल्ले पे डालता हूँ और ये देखो क्या बात है, ये हुई ना दोस्तों बात। अब जो भल्ले का स्वाद है ना दोस्तों वो बहुत बढ़ने वाला है, क्योंकि खट्टी खट्टी दही, ठंडी ठंडी, और उस पर मीठी मीठी चटनी आम की। सो, दोस्तों आ रही है ना पूरी शादियों वाली फीलिंग। बुफे लगा हुआ है, जो मर्जी है वो खाओ जाओ, अब बस वहां पे जाके आइटम डालनी है, है ना। तो ये दो आइटम है मैं और ले आया। और प्राइस कितनी है दोस्तों इन सारी चीज़ों की ना, सिर्फ और सिर्फ वन सिक्सटी रुपीज़। भाई चंडीगढ़ में, दिल्ली में क्यों नहीं मिलता वन सिक्सटी रुपीज़ में इतने कम में। एक जगह दोस्तों हमने चंडीगढ़ में ट्राई किया है, बहना दा ढाबे में, जो नाइन्टी नाइन रुपीज़ का देते हैं और उनका खाना भी बहुत अच्छा है। मगर इस वक्त हम लुधियाना में, तो लुधियाना की हम चीज़ें ट्राई कर रहे हैं। और ये आया दोस्तों गर्मा गर्म Pizza, ये देखो बढ़िया तरीके से इसको बेक कर चुके हैं और गरम गरम है। आइए टेस्ट करते हैं। हम्म ओहो, जो क्रस्ट है ना दोस्तों बहुत ही ज़्यादा क्रंची है। आप देख सकते हैं किस तरीके से पूरा ये क्रंचीनेस इसमें दिख रही है, है ना। और जैसे ही मैंने बाइट ली ना, एकदम से क्रंच आया इसके अंदर, और जो फ्लेवर है नीचे से एक देख सकते हैं क्रस्ट जो है ना बिल्कुल अच्छे तरीके से बेक हो चुकी है। तो जो फ्लेवर है वो भी लाजवाब है। वाह, हम्म मस्त। अब रह गई दोस्तों हमारे Dahi Bhalle हैं, जो हर खाने की शान है। तो ये देखो, ये है भल्ले, ओए होए होए क्या सॉफ्टली कटे हैं दोस्तों। दही के साथ हल्की सी चटनी लेते हैं आम की, और बल्ला पूरा ही उठा लेते हैं ना, हैं छोड़ना क्यों है। ये बन गई वाइट दही भल्ले की। अब खा लूँ हैं। <laughs> लाजवाब, बिल्कुल सॉफ्ट Dahi Bhalle, और जो ऊपर से आम की चटनी डाली है उसमें जो मसाले डाले हुए ना दोस्तों, वो बड़ा लाजवाब है। बिल्कुल एक अलग सी फीलिंग, देख जीरे का हल्का सा ऊपर से जो छिड़काव है चटनी के अंदर भी है और अपने दही के अंदर भी है, तो वो बहुत लाजवाब टेस्ट है। और जो चटनी का अपना एक फ्लेवर है वो तो है ही है। हम्म बहुत बढ़िया हुआ। आप भी आइए दोस्तों, हम आए हैं आज कहाँ पे, express vegetarian, जो कि सिचुएटेड है लुधियाना में। और एड्रेस, सारी डिटेल्स, फ़ोन नंबर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप भी चेक कर सकते हैं। आराम से कॉल करिए और आराम से फॉलो करते हुए यहाँ पे आ सकते हैं और टेस्ट कर सकते हैं। नहीं भैया thank you, अब बहुत खा लिया दोस्तों, अब नहीं खाना <laughs> ले लिया मैंने जितना खाना था, पेट फुल हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, एक और नई स्वाद की धमाकेदार वीडियो आपके लिए ढूंढ के लाता हूँ और देखते हैं लुधियाना में हमें और क्या क्या खाने को मिलता है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए। साथ ही साथ हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, ये Dahi Bhalle फिनिश करता हूँ और आपसे दोबारा मिलता हूँ। Bye bye.